हैं आज की इस क्लास के अंदर हम लोग सीरीज़ के अंदर एट्रीब्यूट्स को। तो लास्ट क्लास तक हम लोग सीरीज़ का क्रिएशन देख चुके हैं कि हम अपनी सीरीज़ को अलग अलग तरीके से कैसे बना सकते हैं। हमने एन डी आर ए के थ्रू देखा, हमने स्केलर वैल्यू लिस्ट के थ्रू, हम लोगों ने uh, जो है ट्यूपल के थ्रू, डिक्शनरी के थ्रू, हमने इन सारे uh, जो भी पाइथन के अंदर सिक्वेंस और नॉन सिक्वेंस हम लोग डेटा टाइप्स यूज़ करते हैं, तो सबके अंदर हमने देखा कि हम एक सीरीज़ को कैसे क्रिएट कर सकते हैं। अब हम सीरीज़ के अंदर आगे बढ़ चुके हैं और आज की इस क्लास के अंदर हम लोग देखने वाले हैं कि सीरीज़ को हम लोग जो है उसके एट्रीब्यूट्स को कैसे यूज़ कर सकते हैं। ओके, तो एक बार कराने से पहले प्रैक्टिकली मैं आपको एक बार बता दूं, तो हमारे सिलेबस के अंदर हम लोग index, shape, D type, size, empty, has nans, N N N bytes, N dim और आइटम साइज़, इन सबको हम लोग यूज़ करने वाले हैं। अब देखिए एट्रीब्यूट्स का जब भी आप यूज़ करोगे ना, तो ये जो पैराथिनसेस हैं इनका यूज़ हम नहीं करते हैं, ठीक है। <clears throat> ये वो एक कॉमन मिस्टेक्स के अंदर से मिस्टेक है जो कि आप करते ही करते हो, ठीक है। तो आपको ये नहीं करनी है। एट्रीब्यूट्स के आगे कभी भी हम पैराथिनसेस का यूज़ नहीं करेंगे। कूल, ओके, तो चलिए फिर शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इंपोर्ट कर लेते हैं अपने पांडास को एंड उसको एक छोटू नाम दे देते हैं which is P D, right. Okay, तब अपने एक सीरीज़ क्रिएट करते हैं, एक लिस्ट का यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, राइट। uh, और आपने एक लिस्ट में कुछ कुछ वैल्यूज़ डाल दी। अब हम सीरीज़ का नाम दे देते हैं पी डी डॉट सीरीज़ के थ्रू हमने इसमें पास किया अपना लिस्ट। आप चाहो तो इनको uh, जो है इनके इंडेक्स नंबर वैल्यूज़ दे सकते हो, लेबलिंग कर सकते हो, अगर नहीं तो फिर it's okay, हमने कर ही देते हैं A B C D E F G H. आप कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अगर आप आगे पीछे भी देते हो नाम, सीक्वेंस कोई ज़रूरी मायने नहीं रखता। A B C D F G H I, then आपने जे, ठीक है। तो अब मैं क्या करती हूँ, इसको प्रिंट करा देती हूँ, ठीक है, सीरीज़ को। और आपको पता है कि जितने इंडेक्सेस होने चाहिए उतनी ही वैल्यूज़ भी होनी चाहिए, ठीक है। तो अगर हम प्रिंट कराते हैं और अगर इसमें मिसमैच हुआ तो एरर आएगी, नहीं तो हमारा आंसर इस प्रकार से डिस्प्ले हो गया, ठीक है, सुपर कूल। अब हम इसमें पहला एट्रीब्यूट करते हैं। पहला एट्रीब्यूट हमारे पास में है यहाँ पर नेम एट्रीब्यूट, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे यहाँ पर नेम, तो नेम मुझे क्या करना है, सीरीज़ का नाम देना है। तो मैंने सीरीज़ डॉट नेम लिखा और इसमें मैंने इसका नाम लिख दिया, मान लीजिए डेटा नाम से, ठीक है, डेटा, ओके। तो अगर मैं अभी एक, एक बार देखिए इसको अगर मैं डिस्प्ले कराती हूँ तो ये मुझे सीरीज़ का नाम भी बेसिकली डिस्प्ले कराएगा which is coming data, right. और अगर मैं देखना चाहती हूँ एस डॉट जो है नेम, तो मुझे सीरीज़ का नाम डिस्प्ले होगा कि आपकी सीरीज़ का नेम is data here. ठीक है, तो हम इस तरीके से इसका नाम रख सकते हैं और डिस्प्ले भी करा सकते हैं। ऑफ कोर्स डिस्प्ले कराने से पहले आपको इसका नाम ज़रूर अवश्य ही रखना होगा। तो अगर मैं बिना रखे इसका नाम डिस्प्ले कराऊंगी तो नन आ जाएगा। ठीक है, तो अगर आप इसमें स्पेसिफिकली डायरेक्टली नाम दीजिए एंड इनडायरेक्टली देंगे तो आपको नन आंसर आ जाएगा because आपने कोई नाम रखा ही नहीं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इसमें वैल्यूज़ नाम के एक एट्रीब्यूट को। ठीक है, ओके, सो वैल्यू करने से पहले आप इसको सोचिए कि क्या आंसर आ सकता है वैल्यूज़ के अंदर। वैल्यूज़ में बोले तो वैल्यूज़ आपकी सारी आपके पास में डिस्प्ले हो जाएंगी। ठीक है, तो ये क्या करेगा, आपको सारी वैल्यूज़ एक एरे की फॉर्म में डिस्प्ले हो, हो रही हैं। ठीक है, किसकी फॉर्म में, एक एरे की फॉर्म में। से वन डायमेंशनल एरे है ये आपका 11, 22, 33, ये सारी वैल्यूज़ हैं इसके अंदर जो कि आपको एस डॉट वैल्यूज़ नाम के एट्रीब्यूट से डिस्प्ले हो रही है। ठीक है, तो I hope ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। बस आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि इसमें जो भी आपका आउटपुट आ रहा है वो एक एरे की फॉर्म में डिस्प्ले हो रहा है, राइट। ओके, अब वैल्यूज़ आपने देखा, अब हम इसके अंदर जो है इंडेक्स देख लेते हैं। सो इंडेक्स जब मैंने दिया तो देखिए मुझे मेरे इंडेक्सेस किस प्रकार से एक लिस्ट की फॉर्म में डिस्प्ले हो रहे हैं। ठीक है, सारे के सारे इंडेक्सेस। तो जब हमें कोई पर्टिकुलर इस प्रकार से हम अगर इंडेक्स देखना चाहते हैं, वैल्यू देखना चाहते हैं, नेम देखना चाहते हैं, तो हम इन एट्रीब्यूट्स का यूज़ कर रहे होंगे। ठीक है, ओके, then हम लोग इसके अंदर करते हैं डी टाइप का यूज़। ठीक है, हमारी जो सीरीज़ है उसके अंदर डी टाइप भी है और डी टाइप्स भी है। ठीक है, तो दोनों में से कोई भी यूज़ करोगे तो आपको बता देगा कि it's a data type is integer. If you are using here S then also the data type is integer. ठीक है, ओके, अब देखिए मैंने मान लीजिए इसमें 5.5 कर दिया एंड ऑफ कोर्स इसका वैल्यू क्या होने वाला है, फ्लोट यहाँ पर। ठीक है, और अगर मैंने मान लीजिए एक किसी को एक स्ट्रिंग बना दिया, ऑब्जेक्ट बना दिया, तो इसका डेटा टाइप क्या आएगा आपके पास, ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो हम डी टाइप और डी टाइप से क्या देखेंगे, डेटा टाइप देखेंगे, तो ऑब्जेक्ट या जो भी डेटा टाइप आएगा वो हमें रिटर्न हो जाएगा। ओके, then हमारे पास में आता है शेप। ठीक है, अब शेप से क्या पता चलता है, शेप आपको पहली चीज़ जो आंसर रिटर्न करेगा वो एक ट्यूपल की फॉर्म में करेगा, क्योंकि आपकी सीरीज़ वन डायमेंशनल है, इसमें कॉलम का कोई रोल होता नहीं है। तो ये क्या करेगा, आपको जस्ट टोटल नंबर ऑफ कितनी वैल्यूज़ हैं, टोटल are there 10, तो ये 10 आपको इस प्रकार से डिस्प्ले करा रहा है। और ये किस फॉर्म में हो रही है, एक ट्यूपल की फॉर्म में डिस्प्ले हो रही है। सो ध्यान दीजिए ये एक ट्यूपल है यहाँ पर, this is not an integer, ये एक ये एक ट्यूपल है। ठीक है, तो ट्यूपल में आपको वैल्यूज़ डिस्प्ले हो रही हैं। अगर मान लीजिए हम इसमें से एक वैल्यू कम कर देते हैं, टोटल नो हो गई, तो इसका एक इंडेक्स भी कम करना पड़ेगा। तो अब अगर मैं इसको डिस्प्ले कराऊंगी तो ये मेरे को बताएगा कि टोटल इसमें नो रो है। रो का मतलब कॉलम नहीं है इसमें, क्योंकि ये वन डायमेंशनल होता है और ये एक स्पेसिफिकली ऐसे टोटल आपके पास में आ गया, और कॉलम की जगह खाली होगी क्योंकि सीरीज़ में कॉलम नहीं होता है।
ठीक है, सीरीज़ हमारी वन डायमेंशनल होती है, रो और कॉलम का कॉम्बिनेशन नहीं होता है इसके अंदर। ठीक है, तो आंसर किसमें रिटर्न होगा हमें, हमें इसका आंसर एक ट्यूपल की फॉर्म में रिटर्न हो रहा होगा, राइट। आगे वाला जो क्वेश्चन करते हैं वो हम करेंगे एन बाइट्स के साथ में। एन बाइट्स, एन बाइट्स जो हमारा एट्रीब्यूट है वो हमें क्या डिस्प्ले कराएगा। देखिए इसमें टोटल इसका जो आ, कह लीजिए कि इसमें जो टोटल रो थी वो कितनी थी, नौ। ठीक है, ओके। अब ये आ, अगर हम देखेंगे ना कि एक पर्टिकुलर कितना साइज़ घेर रहा है, ये ग्यारह है, ये बाईस है, ये आठ बाइट घेरता है। ठीक है, तो ये क्या करेगा, आ, टोटल कितने हैं, नौ जने, तो ये क्या करेगा, नौ मल्टीप्लाई आठ, तो ये आंसर कितना आया, सेवेंटी टू। तो कहने का मतलब है साइज मल्टीप्लाई इसमें टोटल कितनी बाइट्स हैं जो घेर रहा है स्पेसिफिकली। तो ये जो ग्यारह है ना, ये आठ बाइट घेर रहा है, ये बाईस आठ बाइट, तो हर एक का इंडिविजुअल है कितना, आठ आठ बाइट, और टोटल कितने जने हैं, नौ जने, तो आप दोनों को मल्टीप्लाई करके ही आपका आंसर जो है एन बाइट्स कितना आया, सेवेंटी टू बाइट्स। ठीक है, तो ये आपके पास में एक स्पेसिफिकली आंसर आया कि पूरा इसमें कितना स्पेस है या जितना भी घेरा है वो कितना है। अगर मान लीजिए हम इसमें एक और ज़्यादा कर देते हैं, मैंने नाइन थाउजेंड लगा दिया और यहाँ पर लेट सपोज कि मैं ए दे देती हूँ, है ना, तो अब ये कितना आएगा, एक बढ़ जाएगा, तो नौ से कितना हो जाएगा, दस। सो दस और आठ को हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आना आंसर आना चाहिए, एट्टी। ठीक है, तो अब अगर हम आंसर करेंगे तो the answer will be eighty here, right. तो ये एन बाइट से हमारे पास में आया। अब देखिए मैंने यहाँ पर साइज़ की बात की, तो हम साइज़ नाम का जब एट्रीब्यूट यूज़ करेंगे तो ये हमें टोटल साइज़ बताएगा, और साइज़ में क्या आएगा कि टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं हमारी लिस्ट के अंदर, दस जने हैं ना, तो ये दस हमें आंसर करेगा। ठीक है, साइज़ हमेशा टोटल नंबर ऑफ पता चलता है। ठीक है, अगर मान लीजिए मैं इस नौ हज़ार को कम करती हूँ और एक इसमें से इंडेक्स भी कम कर देती हूँ, अब टोटल साइज़ कितना होगा, नाइन यहाँ पर, राइट। ओके, एंड शेप के थ्रू क्या पता चल रहा था, ट्यूपल में आंसर रिटर्न हो रहा था। ठीक है, इसमें आपको सिंपली एक इंटीजर में नाइन नंबर मिल रहा है। ठीक है, ओके, तो अगले वाले में हम करते हैं एन डिम। एन डिम एक ऐसा एट्रीब्यूट है जिसमें आपको हमेशा सीरीज में एक और डेटा फ्रेम में हमेशा दो आंसर आएगा, क्योंकि डेटा फ्रेम रो और कॉलम यानी कि टू डायमेंशनल होता है और हमारी सीरीज वन डायमेंशनल होती है। दैट्स वाई इसका आंसर हमेशा एक रहेगा सीरीज के केस में। ठीक है, अब हम करते हैं यहाँ पर आइटम साइज। सो मैं क्या करती हूँ, आइटम साइज। अब देखिए अगर मैं इसको डायरेक्टली ऐसे यूज़ करूँगी ना तो ये मेरे लिए प्रॉब्लम क्रिएट करेगा, ये कहेगा सीरीज़ के अंदर ऐसा कोई एट्रीब्यूट है नहीं, तो मैं इसको हमेशा वैल्यूज़ के साथ में यूज़ करूँगी। ठीक है, राइट। इसमें मतलब पर्टिकुलर वैल्यूज़ हैं उन वो कितना कितना बाइट है जो घेर रही हैं, तो एक एक का पर्टिकुलर साइज अगर आप देखेंगे तो अभी आप आपने किया था किसके अंदर, एन बाइट्स के अंदर, है ना, तो आठ बाइट एक एक घेरा है। तो यदि मुझे एक का साइज देखना होगा तो वो मुझे कहेगा कि एक एक जो है एट एट बाइट घेर रहा है, ठीक है। तो series dot values dot item size से मुझे एक एक का स्पेसिफिकली साइज कि ग्यारह है, उसने कितने बाइट घेरे हैं, बाईस ने, फिर फाइव पॉइंट फाइव ने, सिक्सटी सिक्स ने, ठीक है। तो इस प्रकार से हमारे पास आंसर इसका आठ आ रहा है। अब अगला हम लोग एट्रीब्यूट यूज़ करते हैं which is has nans. Has nans क्या करता है कि जब भी आपके पास में कोई नल वैल्यू होगी, आ, अगर मैंने मान लीजिए इसको नल रख दिया एन ओ एन ई, अगर एक भी नैन हुई तो ये आपको ट्रू आंसर करेगा, ठीक है। तो इसमें देखिए ये देख रहा है कि इसमें से कोई एक तो कम से कम हो नल वैल्यू, ठीक है, नैन, तो उस केस में ये आपको ट्रू कर देगा। अगर मान लीजिए आपके पास में कोई भी नल नहीं है, नैन नहीं है जैसा कि अभी था, तो ये फॉल्स आंसर करेगा। अगर एक भी वैल्यू है और वो है नैन, तो answer will be true here, right, okay. फिर आपके पास में एक आता है एम्प्टी। एम्प्टी हमेशा आपको ट्रू उस केस में करेगा अगर आपकी सीरीज़ में कुछ भी नहीं है। जैसे कि अगर हम अपनी सीरीज़ में से ये सब कुछ उड़ा दें, this is खाली सीरीज़, तब ये हमें एक ट्रू आंसर करेगा और कहेगा कि यस आपकी सीरीज़ क्या है, खाली है। तो ये एम्प्टी सीरीज़ को खाली चेक करने के लिए हम बेसिकली इसका यूज़ है जो करते हैं, ठीक है। अब अगर बचा हुआ एक एट्रीब्यूट है तो that is हमारे पास में इंडेक्स। इंडेक्स के थ्रू हमें इंडेक्स पता चलते हैं, बट इसमें हम एक बार सब कुछ कॉपी कर लें, देन हमें इंडेक्स के थ्रू इंडेक्स बेसिकली पता चले कि भाई इतने इंडेक्सेस आपके पास में हैं, तो ऐसे आपके पास आंसर आएगा। तो अभी हमने वैल्यूज़ भी जो पहला पहला किया था, तो वैल्यूज़ के थ्रू वैल्यूज़ पता चल रही हैं, ठीक है, और वो भी किस फॉर्म में, एरे की फॉर्म में आपको पता चल रहा है, ठीक है। एनडी एरे के अंदर आपका आंसर बेसिकली इसमें आ रहा है। जो इसमें और ऐड करने वाला रह गया था वो ये वाला है कि जब हम लोग इसके अंदर आ, कर रहे होंगे हमारे इंडेक्सेस को, आ, तो देखिए हमारा आउटपुट इज़ कमिंग, सो ऐसा कुछ ऐसा कुछ ऐसा कुछ ऐसा कुछ आ, ऐसा आ रहा है, B C D E whatever, है ना। तो the data type that is coming object, okay. तो यहाँ पर एक और चीज़ जो आपको बतानी थी, लेट सपोज लेट सपोज कि हम लोग इसमें अपना कोई भी इंडेक्स नहीं देते हैं, ठीक है, राइट। तो क्या होगा, तो ये मुझे ज़ीरो वन टू थ्री मतलब कुछ इस तरीके से बताएगा कि स्टार्ट ज़ीरो से हो रहा है, स्टॉप नाइन पर हो रहा है एंड स्टेप एक एक करके है, ठीक है। अब मतलब इसमें कहने का मतलब है कि अगर हम देखें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो मतलब टोटल इसमें मेरे पास में जो है ज़ीरो से लेकर के आठ तक है, मतलब नाइन पर ये स्टॉप हो जाएगा एंड स्टेप आपके पास में एक एक करके आ रहे हैं, ठीक है। और इसकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं क्या करती हूँ, मैं इसको कट करती हूँ और इसके अंदर कुछ और इंडेक्स देती हूँ, जैसे कि मैंने दे दिया नौ पाँच सात, ठीक है। अब इसको एक लिस्ट के फॉर्म में दे देती हूँ। तो अब आपके पास में देखिए इंटीजर के टाइप में आएगा कि ये इंडेक्सेस हैं। अगर मान लीजिए मैंने इसमें नाइन पॉइंट नाइन दे दिया, फाइव पॉइंट नाइन दे दिया, सेवन पॉइंट सेवन या कुछ भी ऐसा कुछ दे दिया, तो ये फ्लोट टाइप मेरे को बताने वाला है, ठीक है, ओके। और अगर मैंने इसमें ज़ीरो कॉमा वन कॉमा टू कुछ ऐसा ही बता दिया कि मेरे पास ये इंडेक्सेस हैं, तो ये मेरे पास इस कदर इस प्रकार से हैं। अगर मैं नहीं देती हूँ इंडेक्सेस तो फिर मेरे पास में ये इस तरीके से बताएगा कि भाई ये ज़ीरो से स्टार्ट हो रहा है, तीन तक आपके हैं टोटल और एक एक करके आ रहा है, ठीक है। तो ये आपको आउटपुट थोड़ा सा ध्यान रखना है कि किस में क्या चीज़ आने वाली है बेसिकली। अगर मैं यहाँ पर index A comma B comma C ऐसा कुछ देता हूँ तो क्या आने वाला है मैम? तो स्ट्रिंग यानी कि ऑब्जेक्ट हमारे पास में, ओके। सो ये चीज़ थी जो मुझे एडअप करनी थी इसके अंदर। एंड अब मैं थोड़े से इसमें से जो है आपको रिवाइज़ करा देती हूँ चीज़ें, ठीक है। सो हमने रिकैप कर लेते हैं एक बार इस चीज़ का। रिकैप के अंदर कहता है इंडेक्स, तो इंडेक्स आएंगे आपके पास, है ना। शेप, शेप के अंदर आपको ट्यूपल की फॉर्म में आंसर मिलेगा और इसमें क्या होगा, जैसे थ्री कॉमा ज़ीरो आ गया, मतलब थ्री कॉमा कुछ नहीं आया, तो ये ट्यूपल है एक, तो थ्री का मतलब है कि रो कितनी है आपके पास, ठीक है। डेटा टाइप आएगा कि भाई डेटा टाइप क्या है आपकी सीरीज़ का, साइज़ में टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, तो जैसे इसमें तीन रो हैं तो इसका आंसर इंटीजर में तीन आएगा। एम्प्टी हमेशा ट्रू कहेगा अगर आपकी सीरीज़ खाली है, अगर उसमें एक भी एलिमेंट है तो फॉल्स कहेगा। हैज़ नैन में अगर एक भी एलिमेंट नैन है तो ये ट्रू कहेगा, अगर कोई भी नैन नहीं है तो ये फॉल्स कहेगा। एन बाइट्स हमें हमेशा आंसर क्या देगा आ, कि भाई कितना स्पेस है जो बेसिकली घेर रहा है, ठीक है, ठीक है। और इसके अंदर क्या आएगा, साइज मल्टीप्लाई एट, ठीक है। तो जितना साइज है उसको आठ बाइट से मल्टीप्लाई करके आपके पास आंसर आएगा। एंड डिम में हमेशा हमारा आंसर सीरीज में एक आएगा, डेटा फ्रेम में दो आएगा, बिकॉज ये वन डायमेंशनल है, डेटा फ्रेम टू डी है। आइटम साइज हम इसका यूज़ कर रहे होंगे वैल्यूज़ के साथ में, तो जितना भी हमारे आइटम का साइज़ है, जैसे अभी एट बाइट है तो एट बाइट हमारे पास में आंसर आएगा। तो हम इसका यूज़ कैसे करेंगे, series dot values dot item size, ठीक है। तो पुराने जो वर्जन थे उसके अंदर ये डायरेक्टली यूज़ हो जाता था, अभी के वर्जन में हमें डॉट वैल्यूज़ यहाँ लगाना पड़ेगा। आपकी बुक में अगर दे रखा है तो आप इसको करेक्ट कर लेना जो मैंने आउटपुट बताया, ठीक है। और यहाँ से अगर हम इसको देखें एक एक करके हमारे एट्रीब्यूट्स को, तो अगर मैंने डॉट वैल्यूज़ कहा तो इसमें मेरे को जो आंसर आ रहा है वो एन डी एरे के अंदर आ रहा है, ठीक है। तो मेरा आंसर इज कमिंग ये कि पूरी वैल्यूज़ दो से लेकर के वो फोर्टी नाइन तक देगा, लेकिन उसमें दस दस के स्टेप हैं, तो दो के बाद बारह, बाईस, बत्तीस, बयालीस, ठीक है। तो अगर मैं शेप कर रही हूँ तो शेप में आपका आंसर ट्यूपल में आएगा, है ना। तो इसकी शेप कितनी है, इसमें आंसर अगर देखेंगे तो कितना है, एक दो तीन चार।
पाँच छः सात, तो इसमें सात आएगा और इसमें एक दो तीन चार और पाँच आएगा, ठीक है। तो सात कॉमा पाँच कॉमा, क्योंकि ट्यूपल में आ रहा है शेप में आंसर, ठीक है। एन बाइट्स के अंदर क्या हो रहा है, सिंस इंटीजर का जो साइज़ है वो क्या है, आठ बाइट है, तो इसमें टोटल एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो सात मल्टीप्लाई आठ, तो हमारे पास फिफ्टी सिक्स इस वजह से आएगा, ठीक है। एन डिम में हमेशा सीरीज में एक, डेटा फ्रेम में दो, राइट, ओके। साइज के अंदर टोटल नंबर ऑफ डिजिट्स कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो साइज is seven integer में, ठीक है। हैज़ नैंस हमेशा मैंने कहा कि अगर एक भी वैल्यू फॉल्स है तो ट्रू, नहीं तो फॉल्स, ठीक है, राइट, ओके। तो टाइप, टाइप तो हम चलिए इसका टाइप ही जान रहे हैं, टाइप तो हम ना, हमारा एक फंक्शन है नॉर्मल पाइथन का, बट एम्प्टी को अगर हम देखेंगे तो एम्प्टी के अंदर अगर सीरीज़ में एक भी एलिमेंट है तो फॉल्स, अगर एम्प्टी है तो ये ट्रू बताएगा, ठीक है। तो ये चीज़ है हमारे पास में। अब इसका आंसर आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए, ए बी सी और डी क्या आने की संभावना है, तो नीचे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ये मैं वैसे अलग से आपको कराऊंगी, ठीक है। तो चलिए फिर चलते हैं और आपसे लेते हैं अलविदा। So thank you so much, bye bye, मिलेंगे आपको अगली क्लास में, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। So bye bye and God bless you.